नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हमारी नई सीरीज आइए वास्तु की भ्रांतियाँ दूर करें में आज हम आपको जानकारी देंगे STAIRCASE के बारे में, सीढ़ियों के बारे में। दोस्तों मेरे लगभग 2600 वीडियो और शॉर्ट्स अपलोड हुए हुए हैं, उसमें आप देखेंगे कि ज़्यादातर जो हैं वो सीढ़ियों के लिए बहुत सारे लोग प्रश्न करते हैं। सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले भी मेरे जो वीडियोज हैं, जो व्यूअर्स हैं, वो सीढ़ियों को लेकर हैं। सीढ़ियों के लिए लोग बहुत चिंतित रहते हैं। अब मैं आपको सीढ़ियों के बारे में जानकारी दूं उसके पहले ज़रूरी है कि पहले वास्तुशास्त्र का बेसिक एक सिद्धांत है उसके बारे में आपको जानकारी, उसके आधार पर अपन क्लियर कर पाएंगे कि सीढ़ियों के लिए आ, क्या कहाँ सीढ़ियाँ सही होती हैं। देखिए वास्तुशास्त्र में प्राचीन ग्रंथों का ये चार्ट है, इसमें डायरेक्शंस लिखे हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। पुराने ज़माने में आसपास कमरे बनते थे, बीच में आंगन होता था। जो पुराने ग्रंथ है उसकी आधार बता रहा हूँ, वो चार्ट है पुराना, जिसमें ईशान कोण में पूजा घर, प्रसूति घर, स्नान घर, दही मंथन स्थान, रसोई घर, घी तेल संग्रह, चक्की स्थान। उस वक्त चक्की होती थी जब ग्रंथ लिखे गए तो। इस शयन कक्ष, शौचालय। इसके पहले लोग जंगल में जाते थे, जब मकान बनना शुरू हुए, इस पक्के अच्छे मकान, बड़े मकान, तब शौचालय अंदर आ गया, ठीक है ना, शौचालय। फिर भारी सामान, औजार रखने का स्थल और सीढ़ियाँ। सीढ़ियों के लिए नृत्य कोण साउथ वेस्ट फाइनल हुआ, ये सीढ़ियाँ यहाँ बनेंगी। अध्ययन कक्ष, भोजनशाला, सहानुभूति प्रकट करने की जगह, पालतू जानवर मवेशी, शयन कक्ष, खजाना भंडार, दवाइयों को रखने का स्थान। इस तरीके से उन्होंने विभाजन किया था कि यदि बड़ा मकान है तो उसको अब छोटा भी है तो उसकी ऐसा कुछ प्लानिंग करनी होगी आपको। तो ये हुआ कि सीढ़ियाँ बनेंगी तो साउथ वेस्ट में बनेगी, बाकी दिशाओं सीढ़ियाँ नहीं है। अब वास्तु का एक सिद्धांत है कि ईशान कोण, उसमें अब उसे ग्रंथ में लिखा है, ईशान कोण घटा यानी ऐसा कट हो जाए, गोल है ना, कटा घटा गोल ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा तिरछा कट जाए ऐसा नहीं होना चाहिए। ईशान कोण घट नहीं सकता, बढ़ सकता है, यानी ईशान कोण थोड़ा सा यूं बढ़ जाए तो चलेगा, इधर की तरफ बढ़ जाए, यानी पूर्व उत्तर की तरफ बढ़ जाए तो भी चलेगा, पूर्व की तरफ बढ़ जाए तो भी चलेगा। ईशान कोण बढ़ सकता है, घट नहीं सकता। घटना बहुत महत्वपूर्ण वास्तु दोष है ईशान कोण का। और इसी प्रकार नृत्य कोण यह घट सकता, बढ़ नहीं सकता। नृत्य कोण यह घट जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, पर यह बढ़ नहीं सकता। यह बढ़ना बहुत महत्वपूर्ण वास्तु दोष हो जाता है। पश्चिम में बढ़ेगा तो घर के पुरुषों के लिए, दक्षिण में बढ़ेगा तो घर की महिलाओं के लिए, और तिरछा बढ़ गया तो भी दोनों के लिए। यह बहुत महत्वपूर्ण वास्तु दोष हो जाता है। तो अर्थात यह हुआ कि ईशान कोण घट नहीं सकता, बढ़ सकता, घट नहीं सकता, और यह घट सकता है पर बढ़ नहीं सकता।
बाकी ये जो दो कोने हैं, ये कोने घट भी सकते हैं, अग्नेय कोण घट भी सकता है और दक्षिण की तरफ बढ़ सकता है, पूर्व की तरफ नहीं, दक्षिण की तरफ बढ़ सकता है। वायव्य कोण ये पश्चिम की तरफ बढ़ सकता है, उत्तर की तरफ नहीं, और ये घट भी सकता है ये, ठीक है। और घटने में एक महत्वपूर्ण बात ये होती है कि घटाव बढ़ाव आयताकार हो तो शुभ है, यदि जहां शुभ बताए तो आयताकार, तिरछा तिरछा नहीं होना चाहिए, तिरछा बढ़ाव घटाव नहीं होना चाहिए। सिर्फ ईशान कोण को लेकर यह है कि ईशान कोण में तिरछा बढ़ाव चल सकता है, ये यूं चल सकता है, या आयताकार भी बढ़ाव चल सकता है ईशान कोण में, बाकी अन्य दिशाओं पर वो भी नहीं चलता है। अब आती बात, अब ये हो गया बेसिक सिद्धांत वास्तु का। अब आती है बात सीढ़ियों की। पुराने जमाने में जो मकान बनते थे सीढ़ियाँ ऐसी बनती थी ठोस। उस वक्त ना तो आरसीसी लोहा था, ना मतलब आरसीसी सिस्टम था, है ना, लोहा भी नहीं था, ब्रिक्स सिस्टम भी, जो पत्थर होते थे, पत्थर को या ईंटों को, मतलब ज़्यादा पत्थर से ही मकान बनते थे ज़्यादा। आप देख रहे हैं ब्रिक्स मोटी मोटी हैं, मतलब वो पत्थर हैं, तो ये सॉलिड बनते थे और ये ठोस होती सीढ़ियाँ। अब जब ठोस होती थी तो अब ये ठोस हो जाए यहाँ पर, तो ये यहाँ जो सीढ़ी बन गई, ठोस होने पर वो जगह घट गई तो सीढ़ी बन गई यहाँ पर, यानी उतना मकान आपका छोटा हो गया उस तरफ से, क्योंकि सीढ़ी सॉलिड बन गई है, उसे काट दिया आपकी जगह। तो ईशान कोण में कट जाए कोई दिक्कत नहीं है, पर इधर नहीं हो सकता। ईशान अन्य सॉरी नृत्य कोण में कट जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, ईशान कोण में जिस तरह हो जाए तो ईशान कोण का कट आ जाएगा। दूसरा, ईशान कोण ऊंचा नहीं हो सकता, ईशान कोण का ऊंचा होना बहुत खतरनाक है। तो ईशान कोण, अब ये सीढ़ियां ठोस बनेगी तो ऊंचा भी हो जाएगा, तो फिर महत्वपूर्ण वास्तु दोष आ गया। उस केस में सीढ़ियां यहाँ बनती ऊंचाई भी आ जाए तो नृत्य कोण को वजन देने की बात की जाती, भारी भारी से मतलब ये ऐसा नहीं है। बहुत से लोग जब वास्तुशास्त्र का बहुत ज़्यादा प्रचलन में आया था तो लोगों ने जमीन में बाट ला ला के पचास पचास किलो वो गाड़ दिए। लोगों ने यह बोला कि हनुमान जी की पताका फहरा तो उससे भारी हो जाएगा। ऐसा भारी करने का नहीं कहा गया है, ये भारी इस तरह का था उसकी बात की गई थी। पर आज तो मकान की बनावट ही बदल गई है। अब तो आरसीसी का स्लैब डलता है, आरसीसी की सीढ़ियाँ बनती इस तरीके से, बनावट ही बदल चुकी है, ये वाली स्थिति तो रही नहीं है, ठीक है ना। तो अब इस स्थिति में जब इस टाइप की सीढ़ी बन रही है, जब आप देख रहे हैं नीचे ये पूरा जगह खाली है, यहाँ है, तो इन सीढ़ियों को आप अब जहाँ चाहे बना सकते हो। ये सीढ़ियाँ नहीं रही। अब यदि ये सीढ़ी बनती है इस तरीके से, यदि ये यहाँ भी बनती है ईशान कोण में, तो जैसे आपका स्लैब उतनी मोटी है ये पट्टियाँ, ये ये इतने मोटा स्लैब होता है ये, और यदि यहाँ बनती है तो नीचे से तो हालो है, तो ना कट रहा है, ठीक है ना, इससे ना तो कट रहा ना इस पर वजन आ रहा है, मतलब भारी भी नहीं हो रहा है ये।
इस केस में आप अब जो मकान की बनावट है, देखिए मकान की बनावट बदल गई, इसलिए सीढ़ियों की स्थितियाँ बदल गई हैं। दूसरी एक और बात और है कि देखिए पहले प्रैक्टिकली पॉसिबल था कि अब आपका मकान क्या मुख का है। पहले तो क्या था कि आ, बड़े मकान होते थे, बीच में आंगन होता था, आप जो आपने रास्ता रखा वहाँ से आंगन में आकर जहाँ आपको जाना है आप जा सकते हैं, या बीच में से बरामदा बन गया, बरामदे में चल के जा सकते हैं। अब आजकल तो मकान ही बीच में बन रहे हैं और आसपास जगह खाली है। अब आपका जिस मुख का मकान उत्तरमुखी मकान है, अब आप सड़क इधर है, उत्तरमुखी मकान है, लंबा मकान है, आप उत्तर ईशान से इधर से अपना घर का द्वार द्वार रखेंगे तो अब आपके लिए प्रैक्टिकल पॉसिबल ही नहीं है आप आए। बीच में कमरे यानी कि काफ़ी चीज़ें, लंबा मकान बन गया तो कैसे आप यहाँ आ सकेंगे, ठीक है ना। अब तो बोलते हैं इसीलिए कि नैऋत्य कोण में घर के मुखिया का जो है कमरा होना चाहिए, नैऋत्य कोण में घर के मुखिया का जो है होता है उसका होना चाहिए। उसके पीछे भी लॉजिक यही है, कोई फर्क नहीं होता, आप कहीं भी बेडरूम बना सकते हैं मुखिया का, कि मुखिया सबसे भारी होता है, घर का मुखिया होता है ना, बड़ा होता है, वो वजन आ गया। इलॉजिकल बात, इसके लिए बताया ही नहीं गया इसके अंदर, शास्त्रों में जगह बताई नहीं गई इसके लिए भारी सामान औजार रखने की जगह। अब आजकल ऐसा तो होता नहीं घर में सामान एक, तो उस केस में अब उत्तरमुखी मकान है, उत्तर में आएगा तो एक आदमी चाहेगा उत्तर में आके घर में घुसा, चाहे तो इधर से ऊपर जाए, या उसको रेंट आउट करना है तो वो चाहेगा कि मैं इधर से ऐसा कर दूं और अपना घर पीछे बना लूं, ऊपर का मैं ऐसा रेंट आउट कर सकता हूँ। यदि वो चाहे तो थोड़ा आगे करके, ईशान कोण में नहीं बनाना, कारण कि ईशान कोण में एकदम बना देंगे तो आपका कट आ जाएगा, दूसरा पहली मंजिल में ईशान कोण का कट आ जाएगा। आप थोड़ा पीछे करके बनाइए, इधर भी थोड़ा पीछे करके बनाइए, ईशान कोण में कट नहीं आना चाहिए। ईशान कोण में सीढ़ी बन सकती है, पाँच छः फीट जगह छोड़ के आप बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, इधर ही बना लीजिए। तो पाँच छः फीट का जो ये आएगा आपका ये प्लेन एरिया, तो उसके बाद ईशान कोण नहीं कटा, उसके बाद सीढ़ी स्टार्ट हुई और अंदर से हालो है जैसे देख रहे हैं आप, ठीक है ना। तो इसका फर्स्ट नीचे ही फर्क पड़ता है, ऊपर ही फर्क पड़ता है। तो ईशान कोण में थोड़ा जगह छोड़कर नहीं, ताकि वहां आ जा सके, तो आपका ईशान कोण का कट नहीं आया। एक आप यहाँ भी बना सकते हैं उत्तर, यहाँ भी बना सकते हैं। यदि आपको मकान का साइज कैसा है, प्लाट साइज पे डिपेंड करता है, आप सीढ़ी आपकी यहाँ भी बना सकते हैं, आप सीढ़ी यहाँ भी बना सकते हैं। पूरब का है, पूरब में भी आप चाहें तो यहाँ से रख के थोड़ा और यहाँ सीढ़ी यूँ बना लें। आपको लगता है मैं कि अब जब वो प्लाट लंबा है, जो आयताकार है, शेप क्या उस पर डिपेंड करता है, आप इधर भी सीढ़ी बना सकते हैं, दक्षिण भी बना सकते हैं, पश्चिम भी बना सकते हैं। दक्षिण का भी यही है, वही दक्षिण में है तो आप आगे आके यहाँ से यूँ सीढ़ी ऊपर जाने की बना सकते हैं, आप चाहे थोड़े आगे बना सकते हैं।
दक्षिण में यूँ भी बना सकते हैं, मतलब नैऋत्य में जाके यूँ बना सकते हैं, पश्चिम में यहाँ से आके यूँ बना सकते हैं और यहाँ यूँ बना सकते हैं। आपको आगे बनाना यहाँ बना लें, यहाँ बना लें, अर्थात आप सीढ़ियाँ कहीं भी बना सकते हैं। पर यहाँ एक चीज़ का ध्यान रखना ज़रूरी है, वो ये है कि इनका ऊपर जाने की सीढ़ी जो रहेगी उस पर दरवाज़ों के नियम लागू होंगे, जो वास्तुशास्त्र के दरवाज़ों के नियम है। यानी आप ऊपर सीढ़ी, आप ऊपर है तो यहाँ से चढ़ के ऊपर आ जाइए, ठीक है ना। यानी नियम यह है कि उत्तर दिशा उत्तर ईशान से घर के अंदर आना चाहिए, क्योंकि आजकल जितने भी जो प्लाटिंग होती है तो गवर्नमेंट के जो नाम है और आप जगह छोड़ते हैं एक तरफ छोड़ते हैं, ठीक है क्या ना। तो एक मैंने बीच में तो आजकल दरवाजे होते नहीं, दरवाजे गाड़ी वाड़ी पार्किंग से एक तरफ से होते हैं। तो उस स्थिति में आपको उत्तर में तो उत्तर ईशान से, यानी चारों दिशाओं में ये नियम लागू होगा। मतलब यदि यहाँ होगा तो आपको पूर्व यानी कि यहाँ पर ईशान से चढ़ के ऊपर यूँ आना है, यहाँ पर है तो आप क्लॉकवाइज एंटी क्लॉक फर्क नहीं पड़ता। अब आप ईशान पूर्व ईशान के सीध में है, यानी आपके रास्ते जो होते हैं सही, ईशान यानी कि पूर्व दिशा में यहाँ दरवाजा होता है, उत्तर में यहाँ हो सकता है, पश्चिम में यहाँ हो सकता है, दक्षिण में यहाँ हो सकता है। तो ये न्यू बन जाए तो ठीक, न्यू बन जाए तो ठीक, न्यू यहाँ से आए न्यू बन जाए। तो इस तरीके आपको दरवाजों के जो नियम लागू होते हैं सीढ़ियों के लिए वो नियम जरूर लागू होते हैं, ठीक है ना। और अब आती बात कि अब ये जगह है, अब सीढ़ी के नीचे कोशिश करना चाहिए ISHAN KON में यदि सीढ़ी आप बना रहे हैं, अब ISHAN KON में बोला कि बनाना नहीं, थोड़ा दूर बनाना चाहिए, तो उसके नीचे आप टॉयलेट दे सकते हैं। जो टॉयलेट के लिए डराते हैं, क्योंकि पहले पहले क्यों नहीं बोलते थे, पहले एक और बात है, पहले टॉयलेट जंगल में होते थे, लोग बाहर जाते थे, फिर जब ये बने इसमें टॉयलेट बन ही नहीं सकते थे, इसलिए टॉयलेट के बारे में कोई जानकारी ही नहीं है, इसके अंदर कुछ हो ही नहीं सकता था, ठीक है ना। अब सीढ़ियाँ ऐसी बन रही हैं तो इसका उपयोग होता है जगह का, तो सीढ़ियों के नीचे टॉयलेट बनाने से कोई वास्तु दोष नहीं आता है। पर एक बात ध्यान रखना होता है कि सीढ़ी आपको पूर्व में बन रही, उत्तर बन रही, तो इसका फ्लोर लेवल थोड़ा नीचा भी हो जाए चलेगा। पर यदि आपकी सीढ़ी दक्षिण में है, पश्चिम में इस तरफ बन रही है और उसमें जो है आपने यदि नीचे कर दिया तो वो गलत हो जाएगा, तो वो दक्षिण पश्चिम नीचा हो जाएगा, वो बहुत महत्वपूर्ण वास्तु दोष हो जाएगा। आपको ये ध्यान रखने का है कि वो नहीं होना चाहिए। इसके बाद सीढ़ियों के अब आती है बात क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज सीढ़ी एंटी क्लॉकवाइज से कोई फर्क नहीं पड़ता। जो लोग डराते हैं कि सब सीढ़ियाँ क्लॉकवाइज बनना चाहिए, एंटी क्लॉकवाइज हो गई गलत हो गया, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आती है। आप क्लॉक, मैंने ये बताओ ना उससे होता क्या है। एक जरूर मैंने सुना था किसी विद्वान ने कहा कि सब इससे अपन चढ़ते थे रेलिंग लेके पड़ते हैं तो अपना क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज में पेट मुड़ता, पेट मुड़ने से पेट में शिकायत आती है। सब गलत बात है। मैं साठ साल तक ऐसे मकान में रहा जहाँ एंटी क्लॉकवाइज सीढ़ी थी, प्रभु कृपा से मेरे घर में किसी को पेट की प्रॉब्लम नहीं थी, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत तरक्की करी हमने वहाँ से, ठीक है। मैं अपने खुद की बात कर रहा हूँ, अभी इस मकान में दस साल से रह रहा हूँ मेरी, ठीक है।
और वहाँ बासठ साल रहा हूँ, ठीक है। अब आप आइए टप्पे की बात। अब बहुत से लोग बोलते हैं टप्पे कि सब क्या, इसके बारे में कई बातें हैं कि आप ऐसा रखिए टप्पे, यानी कि स्टेप्स ऐसे रखिए कि पहला पैर दायां होगा, फिर अंतिम पैर जो ऊपर चढ़ेंगे तो लास्ट में आपका दायां पैर उधर मतलब उस मंजिल पे आना चाहिए। दूसरा सिद्धांत सिद्धांत ये है कि टप्पों में तीन का भाग देने के बाद दो बचना चाहिए। जैसे पांच टप्पे आपने ग्राउंड फ्लोर पे आपने पांच टप्पे दिए, तीन का भाग दिया, दो बचे, तो ये सही है। इसके ऊपर तो सत्रह टप्पे हैं, तो पाँच तीन पंद्रह बचे दो, तो ये बोलते हैं। देखिए जी, ये भी गलत है। आप अपने छत की हाइट ग्राउंड फ्लोर की जो सिद्धांत है उसमें ये भी एक सिद्धांत है कि ग्राउंड फ्लोर पर जो है पहले उसकी हाइट ज़्यादा रखिए, फिर थोड़ी कम, फिर थोड़ी कम। उसके पीछे ये कि बिल्डिंग जो है मजबूती बनती है। जितने आप बड़े बड़े देखेंगे मंदिर पुराने, तो हर मंजिल पर ऊंचाई कम होती जा रही है। ये वास्तु का एक सिद्धांत है, उसके पीछे एक लॉजिक है कि यदि ऊंचाई कम होती जाएगी तो आ, मकान लंबे समय चलता है। पर आज की तारीख वो भी जरूरी नहीं, क्योंकि आज का आरसीसी का काम हो रहा है। आप पहली मंजिल कम करें, दूसरी मंजिल बढ़ा भी ले तो कोई दिक्कत नहीं आती है। पुराने जमाने पॉसिबल ही नहीं था, ठीक है कि नहीं, कि ऊपर बड़ी मंजिल नीचे का बड़ा कर दे, उसका छोटा फिर छोटा, और हाइट भी कम करते जाते थे। अब वैसी दिक्कत भी नहीं है। तो टप्पों से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप चाहे आप देखिए घर के बुजुर्ग, महिला और बच्चे आराम से उतर चढ़ सके, उनको उतरने चढ़ने में दिक्कत, उस चीज़ का ध्यान रखिएगा। टप्पों भी बिल्कुल मत जाइएगा कि टप्पे कितने और क्या हैं। तो दोस्तों सीढ़ी के लिए इतने घबराने की जरूरत है। सीढ़ी जहाँ आपको उचित लगता है वहाँ जरूर है कि आ, जो पर ISHAN KON का जरूर ध्यान रखिए। ISHAN KON के करीब जो सीढ़ी होती है उसमें एक बात जरूर ध्यान रखने की रह गई कि उसके शुरू के टप्पे, जैसे ये टप्पा सॉलिड है, नहीं, अंदर से खाली होना चाहिए, यानी ये आसपास ईंट लगा के ऊपर पत्थर रख दीजिए, नीचे खाली हो जाए। तो पहला टप्पा भी नीचे से खाली होना चाहिए। शुरू के दो तीन टप्पे बहुत से सॉलिड कर देते हैं फिर हॉलो कर देते हैं, वो गलत हो जाता है। वो लगभग सभी जगह ध्यान रखना चाहिए था। और पूरे घर का फ्लो लेवल बराबर करना चाहिए। सीढ़ी के जैसे बताया TOILET बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, टप्पों की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्लॉक वाइज एंटी क्लॉक वाइज से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मुझे उम्मीद है कि सीढ़ियों संबंधित आपकी, आप बनावट ही देख लो ना, बनावट क्या हो रही है, पहले बनावट क्या थी, तो दिक्कत ही नहीं। आप जहाँ चाहे घर में सीढ़ियाँ अपनी सुविधा अनुसार बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। नमस्कार।